करसोग से लगभग 3 किलोमीटर दूर सनारली निवासी एबराज का पूरा परिवार पर्यावरण बचाने की अलख पूरे समाज में जगा रहा है। यहां तक कि एबराज द्वारा लॉकडाउन के दौरान विशेष तौर पर देवदार, बाण, दाड़ू, चारापत्ती, अखरोट आदि की नर्सरी अपने खर्च पर तैयार की गई। अब उनके द्वारा निःशुल्क तौर से नजदीकी जंगलों में सभी का सहयोग लेकर पौधारोपण किया जाएगा। एबराज ने कहा कि अवसर कोई भी हो, हर नागरिक को पौधारोपण करना चाहिए।
एबराज जी, आपने एक नर्सरी तैयार की है और ये पर्यावरण का संदेश देने के लिए आपने एक नर्सरी तैयार की है, इसका क्या मकसद है आपका?
जी हाँ जी, हमारा मकसद इसका ये है मेन, जैसे आजकल बरसात के मौसमों में इतना भूस्खलन होता रहता है, ये भी एक हमारी जो जिस तरह से प्रकृति का जंगलों में पेड़ पौधों की अंधाधुंध कटाई है, अगर हमारे जंगलों में पेड़ पौधों ठीक लगे होंगे तो इसकी जो जड़ें होती है मृदा को पकड़ के रखती है, जिससे बाढ़ आने का खतरा भी बहुत कम रहता है और जो ये भूस्खलन होता रहता है ये इसके भी चांस रेयर 1% रहते हैं।
हाँ जी, हाँ जी जी। तो आप ये जो है पौधारोपण कहाँ कहाँ करेंगे?
तो इसका पौधारोपण हमने वैसे एरिया चिन्हित किया है, अब ये जो सोंट मंदिर से ऊपर वाला एरिया है यहाँ पे लगाएंगे कुछ हम, मतलब कहने का मतलब भंथल पंचायत में और सनारली पंचायत में कुछ एरिया हमने चिन्हित किए हैं, जिसमें हम लगभग लगभग 2000 देवदार के पौधे और कुछ एक ये बान के पौधे हैं। कुछ हमने बंदरों के लिए भी जैसे आड़ू के पेड़ लगाए हैं, थोड़े बहुत यहाँ पे नेचुरली ये जो हम शेगल बोलते हैं, कुछ शेगल के पौधे, ताकि बंदरों के लिए भी कुछ जंगलों में हम फलदार पौधे लगा सकें। और कुछ हमने खुमानी के पौधे 100-150 लगाए हैं, वो भी हम इस बार जंगलों में बंदरों के लिए लगाना चाहते हैं। उससे हमारे दो फायदे रहेंगे, एक तो जंगलों में बंदरों को खाने के लिए फल मिल जाएगा और दूसरा हमारे पर्यावरण की रक्षा भी होती रहेगी। तो इस तरह से हमने ये एक प्लान बनाया है कि इस बार हम इनको अपने पूरे जंगलों में जहाँ जहाँ हमने एरिया चिन्हित किया है वहाँ लगाएंगे। मैंने ग्राम पंचायत भंथल के प्रधान जो रविंदर जी है उनसे बात की है कि महिला मंडल युवक मंडल की सहायता से हम इन पौधों को इन पंचायतों में लगाएंगे। अब हम सनाली पंचायत तो मेरी अपनी पंचायत है, वहाँ पे देवेंद्र कुमार प्रधान से बात करेंगे और युवक मंडल भी है वहाँ पे, महिला मंडल भी है, उन सब से बात करके हम इन पौधों को अभी निःशुल्क लगाएंगे।
मतलब संदेश यही रहेगा कि पर्यावरण बचे।
पर्यावरण पर देखो, पर्यावरण मानव समाज और पर्यावरण जिसको हम प्रकृति बोलते हैं, हमारा और पर्यावरण का संतुलन बनना बहुत जरूरी है। इसका आधार वन ही है। वन के बिना अगर संतुलन बन गया मानव समाज और प्रकृति के बीच में, तो यहाँ प्राकृतिक आपदाएं आप देख रहे हैं कि किस तरह की आ रही हैं। और एक संदेश ये भी है, जिस तरह से मछली पानी के बिना नहीं रह सकती है, सेम वही कंडीशन एक पर्यावरण और हमारी है कि हम भी बिना पेड़ पौधों के हमारा जीवन उसी तरह से है जिस तरह से पानी के बिना मछली का जीवन।
धन्यवाद जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
वहीं उत्तराखंड की सीमा पर प्रदेश की अंतिम पंचायत किरण में एक अध्यापक ने वृक्षारोपण कर पर्यावरण संरक्षण का एक प्रयास शुरू किया है। उनका यह प्रयास धीरे धीरे एक अभियान बनता जा रहा है और उनके इस अभियान में अन्य लोग भी जुड़ने लगे हैं। राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक स्कूल मनेवटी के समाजशास्त्र प्रवक्ता सूरज चौहान ने लोगों से आग्रह किया है कि पर्यावरण संरक्षण के महत्व को समझते हुए हर साल खाली जमीन पर वृक्षारोपण जरूर करें।
हम सभी जानते हैं कि वृक्ष हमें ऑक्सीजन देते हैं। ऑक्सीजन के बिना दुनिया का कोई भी जीव जीवित नहीं रह सकता है, इसलिए हमें वनों का संरक्षण करना चाहिए। पर्यावरण को संतुलन बनाए रखने के लिए पौधरोपण करना अनिवार्य हो गया है। मैंने पिछले वर्ष 100 देवदार के पौधों का वृक्षारोपण किया था, जिसमें से 80 पौधे कामयाब हो चुके हैं। इस वर्ष मैंने 505 देवदार के पौधों का वृक्षारोपण किया है। मैं आगामी आने वाले वर्षों में भी यह कार्यक्रम जारी रखूँगा और मेरा Himachal Pradesh के सभी लोगों से नम्र निवेदन है कि आप भी अपने आसपास जो भी आपकी खाली भूमि है उस पर वृक्षारोपण करें, ताकि हमारी धरती हरी भरी हो सके। पृथ्वी पर मानव जीवन तभी लंबा चल सकता है यदि हम वन का संरक्षण करेंगे। प्रकृति हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति किया करती है। इस प्रकार हमारा भी कर्तव्य बनता है कि हम भी इस पुनीत कार्य में आगे बढ़े, इसकी रक्षा करें। पृथ्वी पर पारस्परिक संतुलन बनाए रखने के लिए वन अत्यंत महत्वपूर्ण है। और इस प्रकार मेरा फिर पुनः निवेदन रहेगा कि आप अधिक से अधिक वन लगाएं, जंगल में आग ना लगाएं और पर्यावरण को सुरक्षित रखने में सबका सहयोग दें।